हेलो स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक लाया हूं जो यूनिवर्सिटी बार-बार पूछ रहा है स्टूडेंट से। तो ये टॉपिक कहां से लिया है? बीएससी से लिया है। किस टॉपिक से? बीएससी के मैट्रिक्स जो बुक है, ठीक है, उसमें से इसको लिया है। और उसका ये कौन सा सिलेबस, किस लेसन से लिया है? यह कैरेक्टरिस्टिक क्वेश्चन ऑफ क्या, स्क्वायर मैट्रिक्स, ठीक है, वहां से है ये। मतलब जिस बुक से हम बना रहे हैं ये बुक है, आप देख लीजिए इसको, ठीक है, ये किताब है, इस किताब से मैं बना रहा हूँ डॉक्टर विनोद कुमार की। और आप जो है किसी अदर बुक से भी हो सकते हो, तो लेकिन नियम कानून तो सबके लिए सेम ही सेम है। तो चलिए इस, इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि किस प्रकार से क्या होने वाला है यहाँ पर। तो स्टूडेंट, अगर आप जो है हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में इसको शेयर कर दीजिए ताकि इसका जो है उनको भी लाभ मिल जाए, ठीक है, और चैनल को भी लाभ मिल जाता है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर क्या है, क्या लिखा है, इफ ए इक्वल टू ये लिखा है one minus one two three, express a to the power six minus four, a to the power five plus eight, eight, a to the power, four minus twelve, यहाँ पर क्या लिखा है, a to the power three plus fourteen a square लिखा है, ये लिखा है। तो कह रहा है कि as a linear polynomial in a, तो मतलब आपको इसको जो है, जो ये पावर आप देख रहे हैं उसको लीनियर में कन्वर्ट करना है। लीनियर का मतलब सिंगल पावर में कन्वर्ट करना है। क्लियर हो गया नहीं हो गया? बहुत कुछ नहीं करना भाई, एकदम खिलवाड़ आपको बताएंगे, बिल्कुल आपको माइंड नहीं लगाने देंगे। तो इसके लिए आपको हमेशा स्टूडेंट, मैंने आपको बताया कि तीन काम तो स्टार्टिंग से होता ही है। देखिए मैं यहाँ पर डायरेक्ट मैं सोच रहा हूँ कि डायरेक्ट जो है कैरेक्टरिस्टिक क्वेश्चन से ही इसको लगाएं। देखिए अगर आपको देखना है कि करेक्ट इसके पहले क्या होता है, तो आप जो है प्रीवियस वीडियो में मैंने कैरेक्टरिस्टिक जो है मैट्रिक्स, कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, ठीक है, आइगन वैल्यू, आइगन वेक्टर, ठीक है, और ये सारे चीज़ें हमने cayleyhamiltontheorem इसके क्वेश्चन मैंने बना करके प्लेलिस्ट में रखा है, आप प्लीज़ उसको जाकर ज़रूर देख लें ताकि ये जो है वीडियो आपको और ज़्यादा आपके लिए जो है बेनिफिट हो जाए, ठीक है, और आपको अच्छे समझ में भी आ जाए ये सब चीज़ें। तो स्टूडेंट यहाँ पर जब कभी भी आपसे पूछे कि इसको लीनियर पॉलिनोमियल बनाना है, तो स्टूडेंट ज़्यादा कुछ नहीं हम लोग करते हैं, हम लोग सबसे पहला एक हेडिंग डाल, डालते हैं सोल्यूशन, और उसके अंदर लिखते हैं ए बराबर, पहले सवाल को उतार लेते हैं, क्या है one minus one two three लिखा हुआ है, ठीक है स्टूडेंट, यहां तक हम लिख लेते हैं। इसके बाद सीधा सीधा हम क्या लिखते हैं, कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक क्या निकालेंगे बोलिए? आप देखिए सिस्टम वाइज निकालिए। कैरेक्टरिस्टिक सबसे पहले चलो हम निकाल लेते हैं। सबसे पहले क्या आता है? कैरेक्टरिस्टिक मैट्रिक्स आता है पहले। क्या आता है? मैट्रिक्स ऑफ ए। देखिए आप चाह, कुछ लोग क्या करते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक मैट्रिक्स नहीं निकालते हैं, डायरेक्ट कैरेक्टरिस्टिक के क्वेश्चन निकालते हैं। आप चाहो वहां से भी लगा सकते हो, लेकिन कुछ स्टूडेंट पूछते हैं कि सर ये कहाँ से आ गया, इसलिए मैं यहाँ से लगा रहा हूँ, मैं एक दो स्टेप पीछे से होकर के लगा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कैरेक्टरिस्टिक मैट्रिक्स ऑफ ए लिखा, वो होता क्या है? ए माइनस लेमडा आई, ये होता है, ठीक है। जहां पर ए आपका क्या है? स्केलर क्वांटिटी, आई को आई जो है आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, और चूंकि ये टू क्रॉस टू का है तो ये भी जो है आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपका टू क्रॉस टू का ही होगा। तो ये कैरेक्टरिस्टिक का जो है ये क्या है, ये आपका एक प्रकार से आप सूत्र बोल लो या आप नियम बोल लो, जो भी बोलना हो आप बोल सकते हो। और ए तो ये आपका मैट्रिक्स ही है। तो स्टूडेंट क्या करते हैं, हम इसको यहाँ पर लिख देते हैं ए की जगह पे, ए की वैल्यू क्या लिखा है, वन, ठीक है, माइनस का वन टू थ्री। उसके बाद देखिए लेमडा लिखा, लेमडा लिख दिया, और यहाँ पर लिखा है क्या, यहाँ पर आई लिखा है तो आई लिखा है वन जीरो जीरो वन, ये आपका होता ही है। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात क्या है, one minus one two three यहाँ लिखा हुआ है। अब यहाँ पर देखिए लेमडा के अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो जाएगा लेमडा जीरो जीरो और यहाँ पर लेमडा हो गया। अब स्टूडेंट इसके बाद देखिए हम लोग करेंगे क्या, हम लोग एक छोटा सा काम करते हैं, पहले से पहले को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वन माइनस लेमडा हो जाएगा, दूसरे से दूसरे को सब्ट्रैक्ट करते हैं टू माइनस जीरो हो जाएगा, इसके बाद इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं माइनस वन माइनस जीरो हो जाएगा, इससे इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं ओ तो क्या हो जाएगा बोलिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री माइनस ये हो जाता है। ये यहाँ का मेन कारण होता है, ये चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। मतलब क्या होता है, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो देखिए इसमें से इसको ले लिया, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया। कितना आसान चीज़ है। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखिए यही चीज़ आपका क्या बन जाएगा, इसी चीज़ को हम चाहें तो यहाँ लिख सकता हूँ one minus lambda one minus का वन टू लिख सकता हूँ, थ्री माइनस लेमडा लिख लिया। ये स्टूडेंट हमारा क्या है, कैरेक्टरिस्टिक मैट्रिक्स है। किसका, ए गिवन जो मैट्रिक्स है ए का। तो अगर आपसे कभी पूछे क्वेश्चन में, भाई देखिए आपसे ये भी पूछ सकता है, पेपर में आया हुआ प्रश्न है कि भाई कैरेक्टरिस्टिक मैट्रिक्स बताइए, तो आपको केवल इतना ही लगाना है, इसके आगे नहीं लगाना है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए सेकेंड जो टॉपिक हमारा चलता है वो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल होता है। कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल, अब आप समझो पॉलिनोमियल, अब आप कहोगे सर ये कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल होता क्या है, ऑफ ए, क्योंकि ए का निकाल रहे हो तो कुछ नहीं करते हैं, क्योंकि ये देखिए वैल्यू किसकी है, ये तो वैल्यू है ए माइनस लेमडा आई की वैल्यू है। तो क्या होता है, बस दोनों तरफ क्या लगा देते हैं, मॉड लगा देते हैं। तो मतलब ए माइनस लेमडा आई है, इधर मॉड लगा दिया। अब यहां पर देखिए ये मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स के ऊपर जैसे मॉड लगा दो वैसे ये मैट्रिक्स किस में कन्वर्ट हो जाता है, डिटर्मिनेंट में हो जाता है। आप इसको बहुत ब-, अच्छे से ही जानते हो, इसमें ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। अब स्टूडेंट क्या करते हैं, इसको हम ओपन करते हैं। जब ओपन करेंगे तो देखिए स्टूडेंट ये क्या हो जाएगा। देखिए ओपन कैसे होता है भाई, इसका मल्टीप्लाई इसमें और माइनस कर देते हो, इसके मल्टीप्लाई में से इसका इसका मल्टीप्लाई करके सेपरेट कर देते हो। कहने का मतलब ये हमारा कहने का मतलब है कि जैसे ए माइनस लेमडा आई तो है, ठीक है। आप क्या करते हो, इन दोनों का पहले मल्टीप्लाई करते हो, किसका किसका, वन माइनस लेमडा और थ्री माइनस लेमडा, इसका मल्टीप्लाई कर दिया और फिर माइनस कर देते हो, किसका मल्टीप्लाई, इन दोनों का मल्टीप्लाई। जैसे वन टू जा टू माइनस टू है ना, तो इस, इसमें से घटा दीजिए माइनस टू को, तो देखिए टू वन जा टू माइनस टू, क्योंकि माइनस लगाना है यहाँ पर और माइनस यहाँ पर भी है तो माइनस में प्लस टू हो जाएगा। तो ये इस प्रकार से कर देते हैं। अब स्टूडेंट इसको जब हम सॉल्व करेंगे, जो कुछ भी हमको मिलेगा वो हमारा क्या होगा, वही हमारा कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल होगा। अर्थात देखिए वन थ्री जा थ्री और ये करेंगे तो ये आपका लेमडा आ जाएगा, इससे इसमें करेंगे माइनस का थ्री लेमडा हो जाएगा और ये लेमडा स्क्वायर हो गया और यहां पर प्लस टू है। अब स्टूडेंट यहां पर आ गया लेमडा स्क्वायर और ये हो जाए थ्री वन फोर लेमडा हो गया और यहां पर थ्री टू फाइव ये हो गया। अब स्टूडेंट यहां पर देखिए ये हमारा क्या है, इसको बोलते हैं करे जो है कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल, ठीक। तो दो स्टेप आपका कंप्लीट हो गया। <coughs> इसके बाद आता है characteristic equation, characteristic, characteristic equation of A. तो स्टूडेंट कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या होता है, बस जो यहां पर लिखा होता है ए माइनस लेमडा आई लिखा होता है, बस इसके इक्वल जीरो लिख देते हैं और जैसे ही जीरो लिखेंगे वैसे ही भैया यहां पर क्या हो जाएगा, ये तुरंत कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन दे देगा। तो कहने का तात्पर्य क्या हुआ कि lambda square minus four lambda plus five, ठीक है, इक्वल टू आपका जीरो हो गया। इसके बाद स्टूडेंट देखिए हमारे कितने स्टेप हो गए, वन टू थ्री स्टेप हो गए। अब इसके बाद चौथा स्टेप में हम cayleyhamiltontheorem लगा देते हैं। तो यहां लिख दीजिए use Cayley, Cayley Hamilton, Hamilton theorem. तो स्टूडेंट देखिए cayleyhamiltontheorem होता क्या है।
cayleyhamiltontheorem ये कहता है कि every square matrix satisfies its own characteristic equation. मतलब प्रत्येक जो स्क्वायर मैट्रिक्स होता है वो अपने कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन को क्या करता है, सेटिस्फाइड करता है। जैसे यहां पर समझो, जैसे ये हमारे पास मैट्रिक्स है, स्क्वायर मैट्रिक्स है ये, तो अगर इसी, इससे ये बना हुआ नहीं बना है, ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन भाई इसी से तो ये बना हुआ है, इसी से ये बना हुआ है, तो ये इसको क्या करेगा, सेटिस्फाइड करेगा। अर्थात जहां पर लेमडा है वहां पर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, तो कोई असर नहीं पड़ेगा, सेटिस्फाइड हो जाएगा। ये कौन कहते हैं, कैले हैमिल्टन कहते हैं। तो कहने का तात्पर्य हुआ कि जहां लेमडा है वहां पर ए स्क्वायर हो सकता है। कौन कहता भाई, कैले हैमिल्टन। और यहां पर फाइव लिखा था तो मैंने फाइव फाइव कर दिया और इसको जीरो मैट्रिक्स बना दिया। क्लियर हो गया नहीं? जीरो भाई जहां जीरो लिखा वहां जीरो मैट्रिक्स भी तो लिख सकते हैं। जैसे फाइव लिखा है, अगर आइडेंटिटी मैट्रिक्स से फाइव में मल्टीप्लाई कर देंगे तो वही तो रहेगा। कभी भी किसी नंबर में अगर आई से मल्टीप्लाई कर दो तो उस नंबर की वैल्यू नहीं बदलती। क्लियर हो गया। अब यहां पर चलिए इतनी बातें तो क्लियर हो गया। अब इसके बाद स्टूडेंट हमारा काम क्या है उसको भी हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं। चलिए अब हमको इसको जो है इसको लेते हैं नाउ। अब मुझे क्या करना है इसको समझते हैं। कह रहा है इसको लीनियर में कन्वर्ट करिए, बिल्कुल लीनियर कर दे रहे हैं भाई, कुछ भी नहीं करेंगे इसमें। ये आपका देखिए फाइव हो गया और यहाँ एट, ए की पावर फोर है, ट्वेल्व ए क्यूब है और प्लस फोर्टीन और ए स्क्वायर है। देखो सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें ज़्यादा मेहनत की बात नहीं होती है। मैं एक चीज़ यहाँ पर देख रहा हूँ कि दोनों में अगर ए स्क्वायर मुझे कम मिलेगा, जब यहाँ पर ए की पावर फोर कॉमन ले लूँगा, खुद दिमाग लगाओ, अगर ए की पावर फोर गुरुजी कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा भाई, ए की पावर दो बचेगा और चार, और यहाँ ए की पावर फोर निकल चुका है तो चार ए बचेगा, बचेगा नहीं बचेगा। बाकी यहां पर देखिए, यहां पर आठ जो लिखा है, आठ, देखिए यहां पर ध्यान दीजिएगा, इसको इधर लिख देता हूं बहरहाल। यहां पर देखिए आठ ए की पावर फोर है, माइनस बारह ए क्यूब भी लिखा है, प्लस फोर्टीन ए स्क्वायर भी लिखा है। ब-, अगर ये कॉमन ले लूँ तो कि नहीं, देखो मैं कॉमन ले लिया जैसे, ठीक है। <laughs> लेकिन एक बात यहां पर आपके माइंड में आ रहा होगा, क्या बात माइंड में आ रहा होगा, माइंड में एक चीज ये आ रहा होगा कि यार सब कुछ तो मिल रहा है, ए स्क्वायर मैच कर गया, फोर ए मैच कर गया, अगर यहाँ फाइव ए होता तो मजा आ जाता, फिर ज्यादा दिमाग ना लगाना पड़ता। ये माइंड में आती है बात कि नहीं आती है? तो अगर मैं अपने मन से सोचो, अगर क्या होता तो हो जाता काम, फाइव आई होता यहाँ पर तो एकदम यही सेम टू सेम मैच कर जाता, काम बन जाता खट से। तो कोई बात नहीं है, जो नहीं अपने मन से लिख लो भाई। तो देखिए मैंने फाइव आई अपने मन से लिख दिया, उसमें क्यों लिख दिया, ये ऊपर वाला बनाने के लिए कि सेम टू सेम ये वाला हो जाए। आप कहोगे सर जी अगर ये लिख दोगे तो ये, ये अंदर जब मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या बनेगा, फाइव आई ए की पावर फोर हो जाएगा सर, और ये तो हमारे पास है ही नहीं कहीं पर, तो हम कह रहे हैं नहीं है, तो आप यहाँ पर जोड़े तो अपने मन से घटा भी दो ना इसमें, फाइव आई, ठीक है, फाइव आई ए की पावर फोर घटा दो, उसमें क्या दिक्कत है भाई। जैसे ये नहीं था इसमें तो हमने घटा दिया, तो कहने का मतलब देखिए फाइव फाइव आई ए की पावर फोर यहाँ जोड़ दिया और वही चीज यहाँ घटा दिया, बिल्कुल आसान। तो अब यहाँ पर देखिए क्या होगा भाई, इसकी वैल्यू, और यहाँ पर प्लस था ना, चूंकि प्लस जो है एट ए की पावर फोर कर था। अब देखिए इसकी टोटल वैल्यू यहाँ पर देखिए जीरो लिखा है, तो भाई ये तो जीरो हो गया पूरा। अब यहाँ पर देखिए क्या बचा। अब एक चीज और भी आपको पता है कि आई से कभी किसी मैट्रिक्स में मल्टीप्लाई करते हैं तो वो आई क्या करता है, उस मैट्रिक्स की वैल्यू को नहीं चेंज कर पाता, वो यही रह जाता है। तो कहने मतलब आई ए की पावर फोर बराबर केवल ए की फोर फोर ही रहेगा, बाकी फाइव है तो फाइव है। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है, इसको हम पहले साफ साफ लिख लेते हैं। एट ए की पावर फोर, ये वैल्यू क्या दिया, फाइव ए की पावर फोर, क्योंकि आई का ए में मल्टीप्लाई करेंगे तो आई खत्म हो जाएगा, ये इतने आ जाएगा। अब इसके बाद देखो लिखा है ट्वेल्व ए की पावर थ्री प्लस फोर्टीन एक स्क्वायर लिखा है। बोलो एकदम आसान आया, कुछ भी तो नहीं किया भाई। अब यहां से भी वही बात हो रही है। अब एक काम करो, इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहां पर देखिए क्या हो जाएगा भाई, एट में से ये जाएगा तो यहाँ थ्री ए की पावर फोर बच गया कि नहीं, और यहाँ पर ट्वेल्व, ठीक है, ए की पावर थ्री है, और यहाँ पर क्या लिखा है, फोर्टीन ए स्क्वायर लिखा है। अब तो और आसान हो गया भाई, अब तो और आसान हो गया। कैसे भाई, इसमें देखिए थ्री कॉमन है और ए स्क्वायर कॉमन ले ले रहा हूं। स्क्वायर कहाँ लिया, फोर पूरा क्यों नहीं कॉमन ले रहा हूं, क्योंकि अगर स्क्वायर लेंगे तो एक दो स्क्वायर बच जाएंगे अंदर। कहने का मतलब इस समझो पहले, जैसे थ्री लिया, ए स्क्वायर ले लिया कॉमन, तो अब ए स्क्वायर इतने से डिवाइड करेंगे तो थ्री से थ्री कट गया, ए स्क्वायर से करेंगे तो यहाँ ए स्क्वायर बचेगा, और ए इसको थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो माइनस का फोर हो गया, और ए क्यूब है तो केवल ए बचेगा, बचेगा नहीं बचेगा, बाकी ये तो बंद हो गया। और यहां पर क्या लिखा है, प्लस फोर्टीन ए स्क्वायर बचा है कि नहीं। अभी तक में देखिए वही चीज लिखा है, जितना ये है अभी ब्रैकेट को आप कर देंगे यही सेम ये लाइन में आपको मिल जाएगी, मिलेगी नहीं मिलेगी। लेकिन एक बात यहां पर और समझने की है, अगर यहां पर फाइव आई होता तो ये जीरो हो जाता। देखो पूरा अंदर वाला मैच कर गया, ए स्क्वायर भी मैच कर गया, माइनस फोर ए भी मैच कर गया, केवल फाइव आई नहीं है उस ब्रैकेट में। देखो ब्रैकेट के अंदर केवल कौन नहीं है, फाइव आई। अगर ये हो जाता इस ब्रैकेट के अंदर तो इसकी वैल्यू तो जीरो लिखा है, जीरो ना, आपका जीरो हो जाता है नहीं हो जाता। तो यहां पर हम लोग क्या दिमाग लगाएंगे, ठीक है ये जीरो मैट्रिक्स है तो जीरो हो जाएगा, तो यहां पर हम अगर क्या लिख दें, फाइव आई लिख दें तो काम बन सकता है। क्या बन सकता है भाई, कमुआ बन सकता है यहां पर भाई, फाइव आई लिखा है ना यहां पर चूंकि। लेकिन आप कहोगे गुरुजी अपने यहाँ पे फाइव आई लिखे पड़े हो यहाँ पर, तो एक ही मतलब क्या हुआ कि ये तो जो है फाइव थ्री जा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, और आई और आई यहाँ पर यहाँ पर ए है तो आई ए स्क्वायर तो ज़्यादा हो गया गुरुजी, तो ज़्यादा हो गया तो घटा दो यार इसमें से, क्या घटा दोगे इसमें, सब्ट्रैक्ट कर दोगे, minus fifteen I A square इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। भाई आपने अपने मन से इसको ऐड किया है तो अपने मन सब्ट्रैक्ट भी कर दो इसमें से, काम हो गया नहीं हो गया। तो कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब ये हुआ भैया कि ये तो जीरो इसकी वैल्यू है, ये जीरो हो गया। अब यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, प्लस फोर्टीन ए स्क्वायर लिखा है, और जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पर क्या लिखा है, आई ए स्क्वायर का मल्टीप्लाई जब होगा तो केवल ए स्क्वायर बचेगा। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि भाई जैसे 14 से 15 जाएगा तो माइनस का ए स्क्वायर बचेगा, और जहाँ पर ए स्क्वायर की वैल्यू चलो देखा जाए क्या होगा, ये है, इसको जब उधर लेके चले जाएँगे, सपोज that जब इसको ए स्क्वायर बराबर क्या होगा, यहाँ से अगर देखा जाए तो जब इसको उधर ले जाएँगे तो प्लस का फोर ए हो जाएगा और ये माइनस का फाइव आई हो जाएगा कि नहीं, यही तो होगा। तो चलिए इसको यहाँ पर हम क्या करते हैं, रखते हैं, तो क्या हो जाएगा ये माइनस ए स्क्वायर की जगह क्या, माइनस फोर ए और माइनस फाइव आई हो गया। अब ब्रैकेट को तोड़ो तो तोड़ा तो प्लस हो गया फोर ए और क्या था यहाँ पर, नहीं फोर ए था, माइनस नहीं था, तो plus minus minus four A और माइनस में प्लस फाइव आई हो गया। तो यही क्या है हमारा, यही which is क्या है, linear, which is which is linear polynomial, ठीक है, which is poly linear polynomial. तो स्टूडेंट देखिए इस प्रकार से ये क्वेश्चन जो है आपका कंप्लीट हो गया। उम्मीद कर रहा हूं इसमें मजा आपको बहुत आया होगा, आपने बिल्कुल इसमें माइंड बिल्कुल नहीं लगाया होगा, आप आंसर भी चेक कर सकते हो। अब आप कहोगे सर आपने तो ये दिमाग लगा के लगाया, अरे इसको कई तरीके से लगा सकते हो भाई, आप चाहो तो किसी अदर अदर तरीके से भी लगा सकते हो, लेकिन मुझे लगता है कि अगर इस वाले से लगाओगे तो देखिए कितने कम लाइनों में आपका ये पूरी तरीके से समाप्त हो गया। और कित भाई लीनियर का मतलब क्या, जिसका पावर एक हो जाए वही लीनियर है यहाँ पर, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये समझ में आ गया है। अगर समझ में आ गया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में जो है क्या कर दीजिए, सेंड कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए जो है आपको नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताते हैं और बहुत वीआईपी क्वेश्चन आपको बताएंगे। स्टूडेंट आज मैं आपके सामने जो टॉपिक लाया हूं, गजब का टॉपिक, एकदम बेहतरीन टॉपिक लाया हूं, ठीक है। और देखिए ये क्या है, ये जो टॉपिक लाया हूं, ये इस टॉपिक का जो है नाम जो है टॉपिक क्या है समझ लो, इसमें cayleyhamiltontheorem से जो है आपका ये क्वेश्चन लगने वाला है। और ये जो मैं बुक लिया हूँ, ठीक है, ये डॉक्टर विनोद कुमार की बुक है, ये बुक है, आप इसको देख सकते हो, मैं इस बुक से बना रहा हूँ, ठीक है। इसका ये 4.2 एक्सरसाइज मैं चला रहा हूँ, 4.1 जो है, 4.1 का बाकी जो कुछ 4.1 और 4.2 का जो बाकी क्वेश्चन है मैंने इसको प्लेलिस्ट में बना कर रख दिया है। और साथ में ही जैसे इसका रैंक का मैट्रिक्स नॉर्मल फॉर्म, ठीक है, ये सब मैंने प्ले प्ले लिस्ट में रखा है। तो आप जो है प्ले लिस्ट में B.sc वाला देखिएगा, क्योंकि प्ले लिस्ट जब खोलते हो तो उसमें हम टेंथ का इलेवेंथ का भी है, नाइन्थ का भी है, टेंथ का भी है, इलेवन ट्वेल्थ का भी है, बीएससी का है। तो आप बीएससी वाले में आप जाइएगा तो वहाँ पर आपको पूरी तरीके से आपको जो है मिल जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये जो टॉपिक चल रहा है मैट्रिक्स चल रहा है, ठीक है। और इसमें जो है हम जो टॉपिक उठाए हुए हैं, इस टॉपिक का नाम है, ठीक है, या इस चैप्टर का बता दें नाम आपको बता रहा हूँ, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ, ठीक है, स्क्वायर मैट्रिक्स है। तो इससे ये जो है है, और इसमें हमने आपको बता दिया है कि कुछ गिने चुने टॉपिक जो है पेपर में बहुत बार पूछे जा रहे हैं आपके यूनिवर्सिटी के एग्जामिनेशन में। तो यहाँ पर हमारी बात समझिएगा, यहाँ पर क्या लिखा है, verify the Cayley Hamilton theorem and hence find the inverse of the matrix. मतलब इस मैट्रिक्स का इनवर्स भी बताना है और आपको इसमें वेरीफाई भी करना है कैली हैमिल्टन थ्योरम वेरीफाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इसके लिए देखिए, मैंने प्रीवियस वीडियो में मैंने जो है सबसे पहले क्या निकालना सिखाया, पहले कैरेक्टरिस्टिक मैट्रिक्स बताया, फिर जो है कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल, फिर जाकर के कैरेक्टरिस्टिक क्वेश्चन। तो आज दो स्टेप में छोड़ करके यहाँ तीसरे स्टेप से काम कर रहा हूँ। अगर आप चाहो तो आप पहला दूसरा स्टेप से भी कर सकते हो, ठीक है, उसमें आपको और आसानी रहती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर पहला दूसरा स्टेप लेता हूँ तो जो है बोर्ड भर जाएगा, बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। प्रीवियस वीडियो में मैंने उससे भी लगाया है। तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए क्या है। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कैरेक्टरिस्टिक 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 इक्वेशन लगा देता हूं, ठीक है, इक्वेशन ऑफ मैट्रिक्स ए। तो स्टूडेंट कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या होता है, कुछ नहीं करते, बस सीधा सा काम क्या होता है, इसको जो आपका जो डिटर मतलब यहाँ पर क्या है, ये मैट्रिक्स से है, तो मैं इसको डिटर्मिनेंट फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता हूं और डायगोनल जो है उसमें से लेमडा घटा देता हूं। जैसे यहाँ पर वन है तो लेमडा सब्ट्रैक्ट हो गया, यहाँ पर पहले बाकी और लिख लो वन वन, ये यहाँ पर टू है और ये देखिए लेम ये डायगोनल के एलिमेंट है थ्री, तो इसमें से भी लेमडा निकल गया। यहाँ पर फाइव लिखा हुआ है, यहाँ थ्री लिखा है, यहाँ फाइव है और ये डायगोनल के एलिमेंट है, तो इसमें से भी क्या निकाल दिया, लेमडा निकाल दिया, तो इक्वल टू जीरो। ये है क्या, ये है कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन ऑफ ए, ठीक है। <clears throat> अब स्टूडेंट इसके बाद क्या करते हैं, इसको हम जो है एक्सपैंड कर देते हैं, इसका विस्तार कर देते हैं। विस्तार कैसे होता है ध्यान दीजिएगा। ये पहले जैसे हमने लिया इसको वन माइनस लेमडा लिया, तो हम क्या करेंगे, इसको और इसको जो है किसी चीज से ढक लेंगे तो ये दोनों बचेगा, इतना बचेगा। तो बस क्या करते हैं, इनका इनका मल्टीप्लाई करते हैं। तो जैसे मल्टीप्लाई कर लिया थ्री माइनस लेमडा और ट्वेल्व माइनस लेमडा, मल्टी हो गया, मल्टीप्लाई हो गया ना, उसमें से इन दोनों का मल्टीप्लाई सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो ट्वेंटी फाइव सब्ट्रैक्ट हो गया। ये है इसका तरीका। और जो ये वाला होता है, आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े कि ये सर निगेटिव होता है, क्या होता है, निगेटिव। अब ये लाइन चला जाएगा, ये लाइन चला जाएगा, तो क्या बचेगा, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ होगा, तो ये ट्वेल्व माइनस लेमडा ही रहेगा।
और माइनस करोगे इनका इनका मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। और उसके बाद प्लस ये थ्री लोगे तो इस थ्री के साथ क्या होता है कि ये लाइन चला जाता है, ये लाइन चला जाता है, तो क्या होता है इनका इनका मल्टीप्लाई करते हैं तो वन फाइव जा फाइव और माइनस ये दोनों का मल्टीप्लाई, तो इससे इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, थ्री माइनस लेमडा ही आएगा, ठीक है, ये हो गया। तो स्टूडेंट इस प्रकार से ब्रेक कर लेते हैं। एक तरीका और भी होता है, ठीक है, कौन सा होता है, एक होता है डायरेक्ट इसको ब्रेक कर, इसको करने का क्या, अभी हम करके ही दिखा देंगे, पहले इसको मैं कर लूँ उसके बाद मैं उसको भी करके आपको दिखा दूंगा, ठीक है। <coughs> ये देखिए वन माइनस लेमडा है और यहाँ पर देखिए क्या है, इसको हम ब्रेक करेंगे, पहले मल्टीप्लाई कर लो तो बारह तीन छत्तीस, ट्वेल्व थ्री जा है थर्टी सिक्स, ठीक है, और थ्री का लेमडा में करेंगे तो माइनस का थ्री लेमडा हो गया, इससे इसमें करेंगे माइनस का ट्वेल्व लेमडा हो जाएगा, और इससे इसमें करेंगे तो प्लस का लेमडा स्क्वायर हो गया, और यहाँ पर माइनस का ट्वेंटी फाइव हो गया, ये आ गया। और स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या लिखा, माइनस टू तो है ही है, यहाँ पर ट्वेल्व माइनस लेमडा माइनस का फाइव है, ये है। इसके बाद देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, यहाँ थ्री लिखा है, थ्री लिख दिया, फाइव माइनस थ्री प्लस यहाँ पर लेमडा आ गया। अब स्टूडेंट इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करते, बस थोड़ा सा काम करेंगे, इसको थोड़ा सा सोल्यूशन कर लेंगे। तो सीधी बात, यहाँ लेमडा स्क्वायर तो पहले इसको लिख लेंगे, फिर इन दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस फिफ्टीन लेमडा आ जाएगा, और इसमें सी ए जाएगा तो यहाँ पर प्लस का इलेवन बचेगा। इसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या है, टू लिखा है, इसमें सी ए जाएगा तो सात बचेगा, ठीक है, और माइनस का लेमडा है, और प्लस यहाँ पर देखिए स्टूडेंट यही कार्यक्रम यहाँ पर भी चलेगा, तो यहाँ टू बचेगा, यहाँ पर लेमडा बच गया। तो स्टूडेंट ये देखिए सबसे बेहतरीन यही है, इसमें जो करना है साफ साफ ऐसे करते चले जाइए। इसके बाद देखिए आगे क्या होगा, आगे जो है इनका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ये तो यही रहेगा, lambda square minus fifteen lambda plus eleven आ गया कि नहीं। लेकिन जब माइनस लेमडा से करोगे तो यहाँ पर माइनस लेमडा क्यूब हो जाएगा और minus minus plus fifteen lambda square हो जाएगा और minus plus minus eleven lambda हो जाएगा कि नहीं। इसके बाद स्टूडेंट इसको करो तो प्लस माइनस हो जाएगा, प्लस नहीं होगा क्योंकि माइनस और प्लस माइनस होता है, तो सेवन टू जा फोर्टीन प्लस टू लेमडा हो जाएगा कि नहीं, माइनस प्लस टू लेमडा। यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स और यहाँ पर थ्री लेमडा हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए स्टूडेंट यहाँ पर क्या होने वाला है, यहाँ पर देखिए फिफ्टी, यहाँ पर देखिए लेमडा क्यूब को पहले लिखो, ठीक है, और एक काम करते हैं इक्वल टू सब में जीरो भी नहीं लगाया हूँ, जीरो लिख लेता हूँ, कहाँ पर जीरो होगा, यहाँ से, <clears throat> ठीक है, जीरो यहाँ पर भी, यहाँ में, इसमें भी यहाँ पर होगा कि नहीं। उसके बाद यहाँ पर जीरो आ गया, इक्वल टू जीरो यहाँ पर है। अब स्टूडेंट देखिए क्या होगा, लेमडा क्यूब पहले लिखा, अब आइए स्क्वायर पे आ जाते हैं, तो 15 यहाँ पर है, 1 यहाँ पर है, तो हो जाएगा ये 16 लेमडा स्क्वायर हो जाएगा। अब आइए लेमडा पे, तो इन दोनों को देखिए कितना हो, ये लिखा है लेमडा और यहाँ पर लिखा है, और लेमडा यहाँ पर भी है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, हम लोग ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, 15 यहाँ पर है और यहाँ पर क्या लिखा है 11, यहाँ पर कितना है, क्या लिखा भाई 11 लिखा है, 11 लेमडा, ठीक है। कहे ले कि इसके साथ जब हुआ था तो यहाँ पर 15 रह गया, जब लेकिन इससे जब किया था तो यहाँ पर माइनस इलेवन हो गया था, और यहाँ माइनस का माइनस प्लस टू लेमडा हो गया है, और यहाँ पर केवल 3 लेमडा है। चलिए कोई बात नहीं है, कुछ नहीं है भाई, सब जोड़ घटाना तो क्लियर करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर 15 है, यहाँ पर 11 है, तो माइनस का, तो 15 और 11 कितना हो जाएगा माइनस का, भाई देखिए 5 1 6 26 आ गया, ठीक, ये दोनों माइनस वाले, और प्लस वाले कितने देख लीजिए, प्लस वाले, प्लस वाले 2 है, 3 है, 3 2 5 है, तो भाई माइनस का 21 आ गया, माइनस ट्वेंटी वन लेमडा आ गया, ठीक है। तो लेमडा का काम खत्म हो गया भाई, इससे ज़्यादा और कहीं था ही नहीं। <laughs> अब नंबर पे आते हैं, 11 यहाँ पर है, ठीक है, और कहीं देखिए नंबर 40 11 और ये कितना है 6 हो जाएगा 17, 17 से 14 जाएगा, 17 से 14 जाएगा तो यहाँ पर आपको बचेगा 3 और इक्वल टू 0 लिखा हुआ है कि नहीं। तो ये चीज़ आपका हो गया। अब दो इक्वल नहीं लगाएंगे हम, यहाँ पर इसको बना लेंगे इंप्लाई that, clear. चलिए ठीक, तो ये चीज़ आपका यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब स्टूडेंट यहाँ पर करेंगे क्या, हम लोग, हम लोग ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, माइनस से पूरे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो स्टूडेंट यहाँ पर आ जाएगा ये और माइनस सिक्सटीन लेमडा स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और देखिए प्लस था तो देखिए माइनस था प्लस हो गया, प्लस है माइनस हो गया, प्लस माइनस लिखा प्लस हो गया, और प्लस लिखा है माइनस हो गया कि नहीं। अब स्टूडेंट ये आपका कंप्लीट हो गया। इसके बाद जो है स्टूडेंट यहाँ पर हमको क्या करना चाहिए, cayleyhamiltontheorem लगाना चाहिए। और cayleyhamiltontheorem क्या कहता है, every square matrix satisfied its own own characteristiceiquation. कहने का मतलब ये जैसे हमारे पास देखिए, हमारे पास समझिएगा, ये करे, ये देखिए ये जो है ये मैट्रिक्स, ठीक है, ये स्क्वायर मैट्रिक्स है, ये क्या करता है, इसी से ये जो है आपका जो है कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बना हुआ है कि नहीं। तो ये जो मैट्रिक्स है इस इक्वेशन को क्या करता है, सेटिस्फाइड करेगा। ये कौन कहता है, कैली हैमिल्टन ने कहा है। तो यहां लिख दीजिए यूज cayleyhamiltontheorem. तो भाई कैली हैमिल्टन थ्योरम को चलो यूज कर लिया जाए। तो यूज कैसे करोगे भाई, यूज करने का भी तरीका देखिए पहले। <coughs> यूज करने का भी तरीका क्या है भाई, जैसे यहाँ ए क्यूब लिखा है, देखिए यहाँ पर समझिए ए क्यूब, ओ सॉरी लेमडा क्यूब, तो यहाँ पर हो जाएगा ए क्यूब माइनस सिक्सटीन, यहाँ पर हो जाएगा लेमडा स्क्वायर हो जाएगा, ट्वेंटी वन लेमडा हो जाएगा, ठीक है। लेमडा क्या, यहाँ पर ए हो जाएगा लेमडा की जगह, यहाँ माइनस थ्री लिखा है तो यहाँ पर हम identity matrix equal to zero matrix, और जीरो मैट्रिक्स की वैल्यू ऐसे भी जीरो हो जाती है। चलिए कोई बात नहीं। अब स्टूडेंट यहाँ पर हम लोग करते क्या है, जैसे इतना हमारा निकल के चला है, अब मुझे किस क्या चाहिए इसमें, इसको वेरीफाई करना है। चलो पहले वेरीफाई कर लेते हैं और देखते हैं क्या आता है। तो स्टूडेंट वेरीफाई करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है, सबसे पहले तो हमारे पास ए क्यूब की वैल्यू चाहिए, मेरे पे तो ए स्क्वायर है, तो इसको ही क्वेश्चन नंबर वन बना लो पहले। क्या बना लिया, वन नंबर बन गया। अब चलिए इसको देखते हैं कि क्या होने वाला है। नाउ अब हम निकालेंगे ए स्क्वायर की वैल्यू। तो ए स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, ए इंटू ए लिख सकता हूं। तो यहां पर क्या है, ये वन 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 और टू थ्री फाइव है, और यहां लिखा है थ्री फाइव और ट्वेल्व लिखा है कि नहीं, यही तो लिखा है। और दूसरा वाला क्या है, वो भी यही लिखा हुआ है, one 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 two three five three five twelve, कि नहीं, ये हो गया। <clears throat> अब स्टूडेंट क्या करेंगे हम लोग, मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, मजा आ जाएगा मल्टीप्लाई में भी। क्लास ट्वेल्थ में खूब किया होगा, विधिवत किया है, कोई दिक्कत नहीं हुआ है वहां पर। तो यहां पर कैसे होता है, रो का मल्टीप्लाई कॉलम में, तो पहले चलिए फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम करिए, फिर फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम में, फिर फर्स्ट रो को थर्ड कॉलम में। और मल्टीप्लाई करने का भी तरीका होता है, पहला पहले के साथ तो वन वन जा वन, दूसरा दूसरे के साथ टू वन जा टू, तीसरा तीसरे के साथ तो थ्री वन जा थ्री हो गया। अब चलिए इस सेकंड में करते हैं, तो वन टू जा टू, टू थ्री जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। आप करिए थर्ड वाले में, तो थ्री वन जा थ्री, टू फाइव जा टेन और थ्री ट्वेल्व जा थर्टी सिक्स। ठीक, तो मैंने देखिए फर्स्ट रो से जो है तीनों कॉलमों में कर दिया। अब आइए सेकंड रो पे आते हैं, तो वन वन जा वन प्लस थ्री वन जा थ्री प्लस फाइव वन जा फाइव, ये हो गया। इसके बाद चलिए सेकेंड में करिए तो वन टू जा टू प्लस, ठीक है, थ्री थ्री जा नाइन प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब आ जाइए इससे थर्ड में कर लीजिए, वन थ्री जा थ्री प्लस थ्री फाइव जा fifteen plus twelve five five twelve जा सिक्सटी, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं स्टूडेंट, थर्ड से पहले में दूसरे में तीसरे में करते हैं। वन वन जा वन, वन फाइव जा फाइव, वन ट्वेल्व जा ट्वेल्व, ये तो हो ही जाएगा। अब आइए सेकंड में करिए, वन टू जा two, three five, five three जा फिफ्टीन और क्या आ जाएगा फिर ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ठीक है। अब इसमें करिए थर्ड वाले में, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आएगा थर्ड वाले में, वन का थ्री में करेंगे तो थ्री आएगा, यहाँ ट्वेंटी फाइव हो गया और बारह बरम्भे ट्वेल्व ट्वेल्व जा वन फोर्टी फोर हो गया। ये हुआ जाकर के क्या, किसकी वैल्यू है, ये वैल्यू हुआ आपका ए स्क्वायर की वैल्यू, ठीक है। एक काम करते हैं स्टूडेंट, चलो इसको सॉल्व करते हैं, मजा आ जाएगा, बहुत इजी है ये, इसमें कुछ भी नहीं करना है, बस गुणा भाग का खेला है बच्चा। Three two five one six, यहाँ पर देखिए थ्री वो five three eight eight one nine, अब यहाँ तक बारह पाँच सत्रह, सत्रह एक अट्ठारह, एटीन हो गया। इसमें देखिए स्टूडेंट क्या होगा, fifteen six twenty one, twenty one और टू ट्वेंटी थ्री, ठीक है, छः दो आठ, आठ पाँच तेरह के तीन एक दो, ठीक है। इसको जोड़ लेते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो नाइन देखिए two nine eleven, eleven five sixteen और उसके बाद टू वन थ्री, ठीक है। ऐसे भी जोड़ सकते हैं, पाँच नौ पाँच चौदह, चौदह दो सोलह और दो एक मतलब दो है, एक हासिल दो तीन हो गया। इसमें देखिए साठ सत्तर पचहत्तर सतहत्तर, इससे बाद सतहत्तर आ गया, ठीक है। फिर से देख लीजिए पाँच देखिए कितना हो जाएगा, पचास देखिए साठ सत्तर और पाँच दो सात सत्तर सात सतहत्तर। इसमें देखिए क्या होगा, सिक्स भाई देखिए थर्टी सिक्स फोर्टी सिक्स और थ्री फोर्टी नाइन हो गया। अब आ जाइए स्टूडेंट, इसमें देखते हैं कितना है, सिक्सटी सेवेंटी सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव थ्री सेवेंटी एट, ठीक है। इसमें आ जाते हैं वन फोर्टी फोर वाले में, four five nine nine three twelve का टू, फिर देख लीजिए चार पाँच नौ नौ तीन बारह। अब आ जाइए चार दो छः छः एक सात और यहाँ पर एक, तो हो जाएगा एक सौ बहत्तर हो गया। तो स्टूडेंट ये क्या है, ये ए स्क्वायर की वैल्यू है। अब स्टूडेंट इसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, ए क्यूब की वैल्यू निकालेंगे। और अब देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया कि नहीं। इसके बाद देखिए ऐसा क्यों किया, ताकि ज़्यादा समय हमारा बच जाए, क्योंकि वीडियो बहुत लॉन्ग हो जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, मैंने क्या किया, ए स्क्वायर तो यहाँ तो निकाला ही था, ठीक है। उसके बाद देखिए ए क्यूब की वैल्यू मैंने निकाल लिया, भाई फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में देखिए मल्टीप्लाई किया, सबको कर लिया, फिर सबको ऐड कर लिया, इतना आ गया। और ये वैल्यू उठा करके कहाँ रख दिया, देखिए यहाँ तक हो गया। अब चूंकि मुझे cayleyhamiltontheorem यहाँ पर क्या करना था, वेरीफाई करना था, तो मैंने क्या किया कि ये जो है मैंने इसका लेफ्ट हैंड साइड ले लिया। यहाँ पर लेने के बाद सबकी वैल्यू रख दी, ए क्यूब की वैल्यू देखिए यहाँ पर रख दिया, ये सिक्सटीन ए स्क्वायर का, तो अंदर मल्टीप्लाई कर करके सब कुछ यहाँ पर फिट कर दिया, क्योंकि यहाँ तक सिक्सटीन ए था तो ए स्क्वायर में देखिए सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर दिया, देखो अंदर कर दिया, देख लो अंदर सब में। फिर उसके बाद लिखा ट्वेंटी वन ए, ए यहाँ पर लिखा है, ए में भी देखिए ट्वेंटी वन और माइनस थ्री, और यहाँ पर क्या है आई, आई यहाँ पर लिखा है। अब स्टूडेंट क्या हुआ है कि मैं इनको देखिए मल्टीप्लाई किया तो इतना आ गया, देखिए इस, इसका मल्टीप्लाई यहाँ पर आ गया, इसका मल्टीप्लाई यहाँ पर ये है, यहाँ पर है। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या है कि चलो इनको ऐड किया जाए, जब इनके साथ इनको ऐड करेंगे ट्वेंटी सेवेंटी एट और ट्वेंटी वन तो ये हो जाएगा कितना स्टूडेंट, ये आपका आ जाएगा नाइन्टी नाइन आ गया। इसमें इसको फोर्टी टू ऐड करेंगे तो स्टूडेंट ये आ जाएगा थ्री सिक्सटी एट हो जाएगा, ठीक है। और इसके साथ इसको ऐड करेंगे तो हो जाएगा सेवन एट्टी फोर हो जाएगा, क्योंकि देखिए एट थ्री वन फोर और six two eight seven eighty four हो गया कि नहीं। और स्टूडेंट देखिए क्या होगा इसमें, यहाँ पर बहुत आसान है, बहुत बढ़िया है। अब इसके साथ देखिए ये है यहाँ पर, जैसे इसमें हम इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर हो गया। इसमें हम जो है स्टूडेंट क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा ये, ध्यान दीजिएगा, ये जब ऐड करेंगे तो देखिए सिक्स थ्री नाइन हो गया, भाई छः तीन नौ हो गया, और सिक्स वन सेवन हो जाएगा, बाकी ये फाइव तो है ही है यहाँ पर, इसमें ये ऐड होगा, ठीक है। तो इसको जब ऐड करेंगे तो ये चीज़ आपका क्या वन फोर्टी थ्री है, वन हंड्रेड फाइव है, तो फाइव थ्री एट हो गया, और फोर तो फोर ही है, ठीक है। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व फोर्टी एट हो गया ना। यहाँ पर देखिए इसको ऐड कर लीजिए, ये सॉरी ये, तो इसको ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू एट्टी एट आ जाएगा। इसके साथ इसको ऐड करेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा स्टूडेंट, इलेवन थर्टी टू हो जाएगा। इसके साथ इसको ऐड कर लेंगे स्टूडेंट तो कितना हो जाएगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, तीन दो पाँच, ये फाइव हो गया, और यहाँ तो फाइव आएगा ही, और यहाँ ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव की ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव और टू ट्वेंटी सेवन हो गया। और स्टूडेंट अब इनको इनको ऐड करेंगे इसके साथ इसको, तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, ये थ्री ऐड हो जाएगा, ninety nine, one forty four, two eighty eight. इधर देखिए इसमें ऐड जीरो ऐड करेंगे थ्री सिक्सटी एट, और यहाँ पर कितना आएगा फाइव सेवेंटी नाइन आ जाएगा, वन वन थ्री टू आ जाएगा। अब इसमें देखिए जीरो ऐड करेंगे तो आ जाएगा seven eighty four, twelve forty eight, और यहाँ पर क्या आएगा, ये आपका यहाँ पर आ जाएगा कितना फिफ्टी फाइव। और स्टूडेंट चलो इसको सब्ट्रैक्ट किया जाए तो स्टूडेंट सब जीरो हो गया, टोटल हो गया नहीं हो गया। तो अगर टोटल जीरो हो गया तो ये वैल्यू क्या हो गया, जीरो में जीरो हो जाएगा, और यही मुझे लाना था। तो हम क्या लिख सकते हैं, hence, hence cayleyhamiltontheorem, क्या थ्योरम सेटिस्फाइड, सेटिस्फाइड। तो स्टूडेंट इस प्रकार से ये क्वेश्चन हमारा यहां पर कंप्लीट हुआ। अरे क्वेश्चन में लिखा क्या है यहां पर नाउ, तो अब जैसे लिखा क्या, ए क्यूब था, सिक्सटीन ए स्क्वायर था, और यहां पर क्या लिखा है ट्वेंटी वन ए और माइनस थ्री आई लिखा है इक्वल टू जीरो। पूरे में multiply by A inverse in both side. और अब यहां पर ध्यान दीजिए हम लोग करेंगे क्या, चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं क्या था। A cube into A square मतलब ए की पावर माइनस वन, और यहाँ माइनस है ना इसमें, sixteen A square into A inverse, twenty one A into A inverse, और इसको देखिए इसको इधर लेके चले आओ, थ्री आई है, इसमें भी ए इनवर्स हो गया। स्टूडेंट आप देखिए क्या हो जाएगा, इसको लिखेंगे ए स्क्वायर लिखेंगे, सिक्सटीन ए लिखेंगे, ट्वेंटी वन ए, ए इनवर्स की वैल्यू आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है, और इसका इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा। और अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, अब क्या करेंगे, ए स्क्वायर की वैल्यू रखो यहां पर, तो क्या हो जाएगा six nine eighteen twenty three thirty six seventy seven forty nine seventy eight one seventy two और माइनस सिक्सटीन, और ए की वैल्यू क्या है one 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 two three five three five twelve, उसके बाद क्या लिखा है ट्वेंटी वन, आई की जगह one zero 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 one zero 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 one, और यहाँ पर क्या होगी, इस थ्री आई को इधर लिख लो, थ्री ए इनवर्स को मतलब, तो यहाँ पर थ्री ए इनवर्स है इक्वल टू, तो ट्वेंटी वन चाहे तो अंदर कर दें, ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन। अब चलो इसको ऐड कर लो तो कितना आ जाएगा? है आपका ये देखिए ट्वेंटी वन और सिक्स, ट्वेंटी सेवन और नाइन एटीन आ गया। यहाँ पर ट्वेंटी थ्री है, इसको ऐड करो तो सिक्स वन सेवन, सिक्स और वन सेवन और थ्री टू फिफ्टी सेवन हो गया कि नहीं, थ्री टू फाइव, ठीक है। यहाँ पर सेवेंटी सेवन है, यहाँ पर फोर्टी नाइन है, यहाँ सेवेंटी एट है, और ये कितना हो जाएगा इसके साथ इसको कर लो तो टू वन थ्री और सेवन टू नाइन वन और माइनस इसका मल्टीप्लाई करो सिक्सटीन सिक्सटीन सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, सिक्सटीन थ्री थ्री जा फोर्टी एट, फाइव जा एट्टी, थ्री जा फोर्टी एट, फाइव जा एट्टी, और इसका मल्टीप्लाई इसमें करना तो ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू है और ट्वेल्व जा ट्वेल्व सेवन नाइनटीन। अब चलिए सब्ट्रैक्ट करिए, देखते क्या आता है। तो ये हो जाएगा कितना बचेगा इसमें से, इलेवन बचा, और यहाँ पर कितना बचेगा, सिक्सटीन नाइन है, माइनस का सेवन बचेगा, ठीक है, और यहाँ पर टू बचा। इसमें से जाएगा तो कितना हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा ना, तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे उल्टा तो ट्वेल्व, तो यहाँ माइनस का नाइन बच जाएगा कि नहीं। इसके बाद इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करो तो कितना आ जाएगा भाई, सेवनटीन से एट जाएगा तो कितना बचेगा, आए नाइन बचेगा, और यहाँ पर देखिए कितना बचेगा, माइनस का थ्री, ठीक है। इसमें से जाएगा तो यहाँ पर बचेगा फोर्टी एट नाइन वन, यहाँ पर माइनस का टू बचेगा और यहाँ पर वन बच गया। तो स्टूडेंट ये आपका आंसर आ गया। और अच्छे से अगर समझ, और एक चीज़ और भी देखो, यहाँ पर क्या था, ए इनवर्स है, ये थ्री को इधर लाओगे तो वन अपान थ्री हो जाएगा, तो ये आपका इनवर्स भी निकल आया। अगर अच्छे से समझ में आ गया तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबा दीजिए। Thank you.